Hello my dear students, I am Prerna, your home science mentor. आप सभी का स्वागत है स्टूडेंट मेरी आज की क्लास में। तो आज की क्लास में हम लोग जो पढ़ने वाले हैं स्टूडेंट, हमारा जो टॉपिक है audio visual aids, उसको हम फिनिश अप आज करने वाले हैं। सो, आज आप लोगों को मैं audio visual aids के बारे में, जो बाकी आप लोगों के एड्स होते हैं उनके बारे में आप लोगों को समझाऊंगी स्टूडेंट्स। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। एंड इससे पहले आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट बात मैं और बता देती हूँ, जो भी लोग मेरी क्लास में जुड़ चुके हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट को ये इशू रहता है कि उनको मेरी क्लास नहीं मिल पाती है। सो, आप लोगों को टाइमिंग याद रखना है कि दो बजे की टाइमिंग है मेरी क्लास की, क्योंकि टाइमिंग चेंज हो गई थी। सो, दो बजे मेरी क्लास जो होती है स्टूडेंट वो रेगुलर यहाँ पर चलती है। सो, आप लोगों को दो बजे का टाइमिंग एक तो याद रखना है कि भाई टाइमिंग रहने वाला है दो बजे का मेरी रेगुलर क्लासेस का। ठीक है जी, एक बात आपको ये याद रखनी है। दूसरी बात आप लोगों को जो याद रखनी है स्टूडेंट, वो ये याद रखनी है कि अगर मैं इस क्लास की बात करूं तो ये क्लास आप लोगों के कितने एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है वो भी मैं आपको बता देती हूं। स्टूडेंट ये क्लास आप लोगों के जो एचएससी वाला एग्जाम होना है आप लोगों का स्टूडेंट, जो टीजीटी का एग्जाम होना है होम साइंस में, ये उसके लिए यूजफुल रहने वाली है। ये DSSSB domestic science के लिए यूजफुल रहने वाली है। ये यूपी के टीजीटी और पीजीटी के लिए भी यूजफुल रहने वाली है। सो, ये एक ऐसा टॉपिक है स्टूडेंट होम साइंस का जो कि आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड जिस सेक्शन से आपका ये टॉपिक आता है वो सेक्शन है आप लोगों का एक्सटेंशन एंड कम्युनिकेशन का सेक्शन। सो, वहां से हम इस टॉपिक को पढ़ रहे हैं स्टूडेंट, एंड I hope आप लोगों को ये टॉपिक आज अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इससे पहले एक बात आप लोगों को और बता देती हूँ जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है जानना, कि आप सभी लोग अड्डा 24/7 की जो मोबाइल एप्लीकेशन है आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको मैं एप्लीकेशन के बेनिफिट्स बताऊं स्टूडेंट्स तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स रहने वाले हैं। देखिए सभी लोग आजकल ये चाहते हैं कि हम बड़ी बड़ी किताबें लेकर मतलब कहीं जा नहीं सकते हैं। बहुत सारी जो किताबें हैं जब बहुत ज़्यादा हमारे पास वेट हो जाता है तो हम सोचते हैं कि हम कहाँ लेकर जाएं। आजकल हर इंसान ये सोचता है कि भागती दौड़ती जो उसकी ज़िंदगी है उसमें उसके पास एक छोटी सी डायरी, छोटा सा कुछ ऐसा पॉकेट फ्रेंडली कुछ होना चाहिए जिसको वो अपने पास रख ले, है ना, और उसको कहीं भी कैरी कर ले और उससे उसे जो जो सीखना है वो टाइम टू टाइम सीखता रहे। सो आपको पता है कि हर एक ऐसी चीज़ जो हमारे पास हमेशा रहती हो, हर टाइम हमारे साथ रहती हो, उससे अगर हम सीखने की कोशिश करते हैं तो हम जल्दी सीख पाते हैं इन कंपैरिजन टू उस चीज़ के जो हम अपने साथ हर वक्त नहीं रख पाते। सो आजकल ये है ना मोबाइल फ़ोन, इसको हम हर वक्त अपने पास रखते हैं और जो बच्चे इसको हर वक्त अपने पास रखते हैं तो उनके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है कि भाई जब हर वक्त अपने पास रखते हो तो कुछ अच्छा भी ट्राई कर सकते हो, है ना। सो, आप लोगों के लिए बहुत सारे हर दिन आपको मैं बताती रहूंगी कि प्ले स्टोर पे ऐसे कौन-कौन से एप्लीकेशंस हैं जो आप लोगों के लिए यूजफुल है। बट आज आपको जिस एप्लीकेशन के बारे में मैं बताने वाली हूँ वो है आप लोगों के लिए अड्डा 24/7 का ऐप। तो देखिए स्टूडेंट, आप अपने मोबाइल फोन में अड्डा 24/7 के ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे ही आप इंस्टॉल करेंगे आप लोगों को एक बेनिफिट की चीज देखने के लिए मिलेगी कि आप लोगों को एक प्रॉब्लम रहता है कि मैम हम अपने डाउट कैसे पूछें, तो आप लोगों के पास एक आस्क डाउट का ऑप्शन यहाँ पे आता है, आप यहाँ पे डाउट पूछ सकते हैं। आप लोगों को करंट अफेयर्स का ऑप्शन दिखता है, आप वो भी देख सकते हैं स्टूडेंट। आप लोगों को डेली क्विजेस का ऑप्शन दिखता है, आप वो भी देख सकते हैं। आप लोगों को वीडियोस का ऑप्शन दिख रहा है, जॉब अलर्ट का ऑप्शन दिख रहा है एंड नोट्स का ऑप्शन दिख रहा है। तो देखिए जॉब अलर्ट्स एंड अगर हम बात करते हैं daily quizzes and current affair, ये तीनों चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। अगर हम जॉब अलर्ट्स की बात करते हैं, बहुत सारे ऐसे नोटिफिकेशन होते हैं जो हमें पता ही नहीं चल पाते, हम उन्हें मिस कर देते हैं। सो जॉब अलर्ट हमें रेगुलर इस पे पता चलते रहेंगे, हमें डेली क्विजेज हम यहाँ पर अटेंड कर सकते हैं, करंट अफेयर्स हमें पता चल सकते हैं और बाकी और भी बहुत कुछ जो आप अपने लिए यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट्स। तो कोशिश कीजिएगा कि एप्लीकेशन को आप लोग अपने फोन में डाउनलोड कीजिएगा एंड डेफिनेटली आपको उससे बेनिफिट होगा, ठीक है ना। सो ये आपके बेटरमेंट के लिए मैंने आपको एक चीज बताई है। एप्लीकेशन डाउनलोड कैसे करनी है उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग स्टूडेंट डायरेक्ट ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। और चलिए आज की क्लास को हम शुरू करेंगे एंड देखते हैं स्टूडेंट आज के टॉपिक में हम क्या पढ़ने वाले हैं। सो, आज का टॉपिक है श्रव्य दृश्य साधनों वाला। एंड इस टॉपिक में स्टूडेंट आप लोगों को अगर याद हो तो मैंने आप लोगों की जो लास्ट क्लास ली थी स्टूडेंट, उसमें मैंने आप लोगों को पढ़ाया था आपको चार्ट के बारे में, अगर आप लोगों को याद होगा। सो आपको चार्ट के बारे में मैंने पढ़ाया था स्टूडेंट। आज मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूं सबसे पहले फ्लैश कार्ड एंड आप लोगों के फ्लिप चार्ट के बारे में। तो जो लोगों ने ये टॉपिक नहीं पढ़ा है उनके लिए काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि उनको डिटेल में टॉपिक पढ़ने के लिए मिल जाएगा, ठीक है जी। चलिए ध्यान से देखिए स्टूडेंट, फ्लैश कार्ड की अगर मैं बात करती हूँ या फ्लिप चार्ट की अगर मैं बात करती हूँ तो दोनों लगभग थोड़ा सा सिमिलर होते हैं, पर दोनों में थोड़ी थोड़ी डिफरेंसेस भी होती हैं, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा स्टूडेंट कि आप लोगों का जो ये क्या होता है flash card and flip chart होता है, ये दोनों में लगभग थोड़ी सिमिलैरिटी एंड थोड़ा सा डिफरेंस होता है students. And are one of the widely used communication material in the health care setting. और ये स्टूडेंट एक तरीके के कम्युनिकेशन मीडिया के तौर पे, एक टीचिंग एड के तौर पे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है हेल्थ केयर सेटिंग्स में, यानी कि जहाँ पे हमें हेल्थ से रिलेटेड जानकारी देनी होती है उन एरिया में स्टूडेंट हम इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और ये हमारे लिए एक संचार का माध्यम बन जाता है, ठीक है जी। क्या बन जाता है ये? हमारे लिए एक संचार का माध्यम बन जाता है, ठीक है। आगे ध्यान से देखिएगा, flash card are a set of picture. अब फ्लैश कार्ड में क्या है स्टूडेंट, एक बात का ध्यान रखिएगा, फ्लैश कार्ड में होती है सेट ऑफ पिक्चर। अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए, ठीक है, सो ये ध्यान रखिएगा स्टूडेंट कि आप लोग इसको अच्छे से ये याद रखो कि फ्लैश कार्ड का मतलब क्या है, आप लोगों का सेट ऑफ पिक्चर से होता है, ठीक है। सो फ्लैश कार्ड क्या है स्टूडेंट, जहां पे सेट ऑफ पिक्चर्स होती हैं on compact paper card flashed one by one in logical sequence. अब यहाँ पे क्या बात आ जाती है स्टूडेंट्स कि जो हमारा फ्लैश कार्ड होता है इसमें क्या किया जाता है भाई, ये कार्ड होता है हमारे पास, ठीक है ना, और कार्ड पे हम क्या करते हैं स्टूडेंट, पिक्चर्स को पेस्ट आउट करते हैं। उस पिक्चर की हेल्प से हम लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं, सिखाने की कोशिश करते हैं। एंड पिक्चर्स जो होती हैं स्टूडेंट वो आप लोगों की one by one paste out होती हैं एंड एक लॉजिकल सीक्वेंस में पेस्ट होती हैं। ये भी ध्यान रखिएगा कि जो पिक्चर्स होती हैं स्टूडेंट वो लॉजिकल सीक्वेंस में पेस्ट आउट होती हैं, उनका एक सीक्वेंस होता है, एक क्रम होता है। एंड then हम उन्हें क्या करते जाते हैं, फ्लिप करते जाते हैं, ऊपर की तरफ पलटते जाते हैं और हमें अगला मैसेज जो है वो दिखता चला जाता है, ठीक है ना। सो आपके जो फ्लैश कार्ड होते हैं स्टूडेंट ये मार्केट में कमर्शियली भी अवेलेबल होते हैं, प्रिपेयर किए जाते हैं और इनको सेल्फ मेड भी बनाया जाता है स्टूडेंट, यानी कि आप इन्हें खुद से भी बना सकते हैं, ठीक है ना। ये ध्यान करिएगा, हम इनको खुद से भी बना सकते हैं। जैसे कि आपके जो चार्ट पेपर आते हैं मार्केट में, ड्राइंग पेपर आते हैं, कलर्स को यूज करके, अलग-अलग तरीके की इंक को यूज करके, है ना, आप लोगों के जो ये ड्राइंग वगैरह बना के आप लोग क्या कर सकते हो भाई, फ्लैश कार्ड को और फ्लिप चार्ट को खुद से भी क्या कर सकते हो स्टूडेंट, बना सकते हो, ठीक है ना। सो ये ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, यहाँ पे सीरीज ऑफ पिक्चर होती है। सो फ्लैश कार्ड आपका मार्केट में भी अवेलेबल है, कमर्शियली भी अवेलेबल होता है और साथ ही साथ स्टूडेंट फ्लैश कार्ड जो होता है आप उसे खुद से भी बना सकते हो। सो फ्लैश कार्ड की सबसे अच्छी बात क्या होती है पता है, पोर्टेबल होता है, कहीं भी उठा के लेकर जा सकते हैं, जहां चाहे वहां ले जा सकते हैं, छोटा सा है, हैंडी है एंड एक ही छोटी सी चीज पे आपकी सारी की सारी जानकारी को आप ट्रांसफर कर सकते हो। अब देखो जैसे यहाँ पे मैं बात करती हूँ, सो ये किस चीज के बारे में है स्टूडेंट, ये आप लोग समझ सकते हो कि जैसे फ्लैश कार्ड होता है, फ्लैश कार्ड में हम क्या करते हैं, हम एक ऊपर से उसे बाइंड अप कर देते हैं, ऊपर से उसे पिन अप कर लेते हैं और अलग-अलग तरीके के इस तरीके से कार्ड बना लेते हैं स्टूडेंट, और कार्ड को एक साथ ज्वाइंट करके उसे फ्लिप करते जाते हैं, ऐसे पलटते जाते हैं और वो हमारा फ्लैश कार्ड होता है। सो इस तरीके के कार्ड उस पर बनाए जाते हैं। जैसे हमने बच्चे को क्या सिखाना है, सर्कल के बारे में सिखाना है, हम किसी को क्या करना चाहते हैं, हम किसी को सिखाना चाहते हैं स्टूडेंट सर्कल्स के बारे में। सो, हमने सर्कल से रिलेटेड उसे क्या एग्जाम्पल दे दिए, देखो ये गोला बना दिया हमने, ये सीढ़ी बना दी, सीढ़ी गोल होती है, घड़ी गोल होती है, है ना, तो हमने ये बता दिया। हमने उसे क्रीसेंट इमेज बतानी है तो हमने बता दिया चंद्रमा, हमने बता दिया बनाना, हमें हेक्सागन सिखाना है तो हमने ये बता दिया, है ना। तो हम क्या करते हैं स्टूडेंट, जब हमें बच्चे को शेप सिखानी होती है सो हम अलग-अलग तरीके के कार्ड बना लेते हैं। ये तो बच्चे का एग्जाम्पल मैंने दिया है, अगर आपको कम्युनिटी लेवल पे इसको इस्तेमाल करना है सो आप कम्युनिटी लेवल के हिसाब से भी इसको बना सकते हैं। सो जब हम अलग-अलग तरीके के ऐसे कार्ड बना लेते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे फोर कार्ड है, ऐसे ही मैं पंद्रह से बीस कार्ड बना लूँ और इनको एक साथ बाइंड अप करके मैं अलग-अलग जगह पे जाके टीचिंग के लिए इस्तेमाल करूँ, सो ये मेरा फ्लैश कार्ड कहलाएगा, ठीक है ना। एंड इसको हम इस्तेमाल करते हैं कम्युनिकेशन के एड के तौर पे और एक एक्सटेंशन टीचिंग मटेरियल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि प्रसार शिक्षा में जो आपकी ये मानी जाती है टेक्निक के प्रसार शिक्षा आपको किसी को देनी है, समुदाय में अगर आप लोगों को शिक्षित करना है तो ये माना जाता है स्टूडेंट कि अगर शिक्षण सहायक सामग्रियां आप इस्तेमाल अगर करते हो तो आपकी टीचिंग और ज़्यादा इफेक्टिव हो जाती है, चाहे वो क्लासरूम की टीचिंग क्यों ना हो, चाहे वो समुदाय की टीचिंग क्यों ना हो, तो आपके लिए बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है ना। चलिएगा ध्यान से देखिए स्टूडेंट, नेक्स्ट आता है आप लोगों के लिए एडवांटेजेस के बारे में बात करते हैं हम कि आखिर इसके एडवांटेज क्या होते हैं। अगर हम फ्लैश कार्ड की बात करते हैं तो फ्लैश कार्ड के एडवांटेज है क्या, क्या बेनिफिट है स्टूडेंट इसका, क्यों हमें ये इस्तेमाल करना चाहिए। ध्यान से देखिएगा, that it can be carried to the field and explain to the people. आप इसे स्टूडेंट फील्ड में आसानी से लेके जा सकते हो भाई, ये भी ध्यान से देख लो। क्या है स्टूडेंट, मैम महापैक पर ऑफर कब आएगा? के के स्टूडियो पॉइंट जी मैं आपको बता दूंगी, आप क्लासेस रेगुलर देखते रहिएगा, जैसे ही महापैक पे ऑफर आएगा आपको पता चल जाएगा, डेफिनेटली हम आपको बता देंगे। पर फिलहाल महापैक पे ऑफर नहीं है, इस टाइम पे डबल वैलिडिटी नहीं चल रही है, जैसे ही आएगी आपको इन्फॉर्म करेंगे, ठीक है ना। सो ध्यान से देखिए स्टूडेंट, अगर हम एडवांटेज की बात करते हैं सो आप इसको फील्ड में इजीली लेकर जा सकते हो, आप इसको आसानी से वहां पे लोगों को एक्सप्लेन कर सकते हो, ये इसका एक सबसे बढ़िया फायदा है। दूसरी बात, it can be tailored to meet the target group and it is flexible. और ये स्टूडेंट जिस ग्रुप को टारगेट करके बनाया जाता है ये उसके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहता है और काफ़ी फ्लेक्सिबल रहता है, यानी कि आप इसको अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग जैसे चाहे वैसे मोल्ड कर सकते हैं, जो इन्फॉर्मेशन डालना चाहते हैं डाल सकते हैं, जो इन्फॉर्मेशन हटाना चाहते हैं हटा सकते हैं, ठीक है। आगे ध्यान से देखिएगा इसके डिसएडवांटेजेस क्या है स्टूडेंट। अब हर चीज के अगर कोई फायदे हैं तो कुछ तो नुकसान भी होंगे। सो नुकसान क्या है student, it needs special skills for preparation. भाई इसे बनाने के लिए ना हमें क्या चाहिए होती है, स्किल चाहिए होती है। ये ध्यान रखिएगा कि फ्लैश कार्ड को बनाना उतना भी आसान नहीं है, इसको बनाने के लिए एक प्रॉपर ट्रेंड पर्सन या फिर स्किल्ड पर्सन की जरूरत होती है। अगर मैं ये कहूँ मैं फ्लैश कार्ड बनाऊंगी तो मुझे उसके बारे में पता होना चाहिए कि कितने पेजेस रखने हैं, कैसा कार्ड रखना है, कैसा साइज रखना है, ये सारी चीजें स्टूडेंट मुझे अच्छे से पता होनी चाहिए, ठीक है ना। It can not be use for large group. अब ये भी एक पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट आ जाता है कि फ्लैश कार्ड को स्टूडेंट हमें कम्युनिकेशन टूल के तौर पे इस्तेमाल करना है या टीचिंग एड के तौर पे इस्तेमाल करना है, सो हम इसे बहुत सारे लोगों पे इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये छोटा सा होता है, है ना। और जब ये छोटा सा है स्टूडेंट तो आप इसे किसी इंडिविजुअल के लिए, किसी पाँच दस लोगों के ग्रुप के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, पर एक बड़े नंबर ऑफ पीपल के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये ध्यान रखिएगा कि फ्लैश कार्ड का डिसएडवांटेज यही होता है कि आप उसे बहुत बड़े नंबर ऑफ पीपल के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, आप उसे एक छोटे ग्रुप के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये इसका एक डिसएडवांटेज होता है, ठीक है ना। चलिएगा ध्यान से देखिए स्टूडेंट। ओके, सो आपको अंशिका क्या नहीं मिला है? कोर्स लिया है पर आपको प्रैक्टिस सेट नहीं मिला है। अंशिका आप मुझे बताइएगा बेटा कि आपने कोर्स कौन सा लिया है, DSSSB लिया है या फिर आपने hssc tgt लिया है या फिर यूपी TGT लिया है, उसी की क्लास में आपको मैं सेंड कर दूंगी दोबारा। सो परेशान मत होइएगा, आपको मिल जाएगा, ठीक है। बिल्कुल परेशान मत होइएगा अंशिका तोमर, हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। एंड पर्पस ध्यान से देखिए स्टूडेंट कि आपके फ्लैश कार्ड के पर्पस क्या होते हैं, क्यों भाई हम ये फ्लैश कार्ड यूज करते हैं, क्या उद्देश्य है हमारा। Flash card can be use for discussion and health education. भाई इसको हम ज्यादातर जो ये कहा जाता है कि फ्लैश कार्ड क्यों यूज किया जाता है स्टूडेंट, कहाँ पे यूज किया जाता है, फ्लैश कार्ड को ज्यादातर हेल्थ एजुकेशन में यूज करते हैं student, preferably for a single message to an audience of 15 people. जब हमें एक सिंगल मैसेज को लगभग 15 से 20 लोगों को ट्रांसफर करना होता है तब हम फ्लैश कार्ड का यूज कहते हैं। और this can be use for giving important information. और इसकी सहायता से स्टूडेंट हम क्या करते हैं, जो भी हमारी महत्वपूर्ण सूचना होती है उसको ट्रांसफर कर देते हैं। सो, इसको ज्यादातर जो इस्तेमाल किया जाता है वो 15 से 20 लोगों के लिए इस्तेमाल किया जाता है स्टूडेंट। ज्यादा नंबर ऑफ पीपल के लिए आप इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा स्टूडेंट। आगे आ जाता है मेथड ऑफ प्रिपरेशन, हम इसकी कैसे करते हैं, यानी कि कैसे आप इसको बना सकते हो। तो पहली बात तो स्टूडेंट जब भी कोई फ्लैश कार्ड बनाया जाता है तो थीम बड़ी सॉर्टेड होनी चाहिए। आप लोगों को थीम का बिल्कुल क्लियरली अंदाजा होना चाहिए कि क्या थीम पे आपको बनाना है। वो थीम आपकी ऐसी होनी चाहिए जो कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट वाली हो, लोगों से जुड़ी हुई हो। अगर आप कम्युनिटी के लिए बना रहे हैं तो कम्युनिटी के लोगों से जुड़ी हुई होनी चाहिए, उनकी कोई समस्या से संबंधित होनी चाहिए जो दैनिक जीवन में आती है, या फिर कोई प्रैक्टिकल प्रॉब्लम से रिलेटेड होनी चाहिए। बच्चों के लिए है तो एजुकेशन से रिलेटेड होनी चाहिए, है ना। सो थीम आपको सेलेक्ट करनी होती है, विदाउट थीम हमारा फ्लैश कार्ड नहीं बन सकता। And then prepare the rough sketch. आपको फाइनल फ्लैश कार्ड बनाने से पहले एक रफ आपको पैटर्न तैयार करना पड़ता है, एक रफ क्राइटेरिया आपको बनाना पड़ता है कि भाई फाइनल में ऐसा बनाऊंगी, बट रफ पिक्चर आपके माइंड में सेट आउट होनी चाहिए कि मैं इस तरीके का बनाऊंगी। ये ध्यान रखिएगा, जब तक आपके माइंड में स्टूडेंट एक रफ इमेज नहीं होगी तो आप ये मान के चलिएगा आपका जो फ्लैश कार्ड है वो अच्छे से नहीं बन पाएगा, ठीक है ना। चलिएगा नेक्स्ट ध्यान से देखिए स्टूडेंट, नेक्स्ट आता है use simple languages. Use simple languages का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, ध्यान से देखिएगा। जो आप लोगों का यूज सिंपल लैंग्वेज वाला जो पॉइंट है, इसका मतलब क्या है स्टूडेंट कि जब भी आप कोई फ्लैश कार्ड बना रहे हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा स्टूडेंट के वहां पे कोशिश कीजिए कि जो वहां के लोग हैं एक लोकल लैंग्वेज, एक सरल भाषा, इस तरह की चीजों का आप इस्तेमाल कीजिएगा। सो आपका फ्लैश कार्ड जो है वो अच्छे से तैयार हो जाएगा, क्योंकि स्टूडेंट जब आप सिंपल लैंग्वेज का यूज करेंगे तभी वो लोगों को समझ में आएगी, चाहे बच्चा हो चाहे कम्युनिटी के लोग हो, उनको वो तभी समझ में आएगी स्टूडेंट, अदरवाइज समझ में नहीं आ सकती है। सो अगर आप बहुत ज्यादा साइंटिफिक टेक्निकल वर्ड यूज करेंगे सो वो उन्हें क्लियर नहीं होगा। Use heavy card paper size 22 by 20 around 10 to 12 in numbers. ये ध्यान रखिए स्टूडेंट, 22 बाई 20 का आप क्या बना सकते हैं, फ्लैश कार्ड बना सकते हैं। 10 से 12 उसके नंबर होने चाहिए पेपर के। एंड पेपर जो लेना है आप लोगों को एक हैवी कार्डबोर्ड टाइप का पेपर लेना है जिससे कि वो आपका टिकाऊ भी बने। हम फ्लैश कार्ड इतनी मेहनत से बना रहे हैं सो वो टिकाऊ भी होना चाहिए स्टूडेंट। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक एक्सटेंशन टीचिंग के बाद वो क्या हो गया, खराब हो गया। सो ऐसा भी हमें नहीं बनाना है, थोड़ा टिकाऊ फ्लैश कार्ड हमें बनाना है, ठीक है जी। Write down the script and picture, आपको उस पर जो भी रिटन मटेरियल लिखना है वो आप लिखेंगे। उस रिटन मटेरियल को सपोर्ट करती हुई आपको क्या लगानी पड़ती है, पिक्चर्स लगानी पड़ती है। ये भी ध्यान रखिएगा कि जो लिखना है वो चीजें आप लिखेंगे और जो भी स्टूडेंट उस रिटन मटेरियल से रिलेटेड आपको पिक्चर सेट आउट करनी होती है वो आप सेट आउट करेंगे। देन अरेंज इन सीक्वेंस, फिर आप क्या करोगे भाई, आपने जो फ्लैश कार्ड बनाया है आप उसको अरेंज करोगे। उसका कोई तो सीक्वेंस होगा ना, कोई तो क्रम होगा ना स्टूडेंट। अगर मान लीजिए मैंने 10 कार्ड यूज करे हैं, सो 10 कार्ड में कोई कार्ड तो ऐसा होगा जो फर्स्ट नंबर पे लगेगा, कोई ऐसा होगा जो सेकंड पे लगेगा, कोई ऐसा होगा जो थर्ड पे लगेगा। ऐसा तो नहीं है कि मैं सारे के सारे किसी भी पैटर्न में लगा दूंगी। सो ये भी मुझे ध्यान रखना होगा कि उनको एक ऑर्डर में मैं अरेंज करूं। And then protect the card. फिर मैंने अगर कोई पिक्चर लगाई है, कोई कार्डबोर्ड लगाया है, मुझे पॉलिथीन से कवर करना है, मुझे कोई अच्छे से चिपकाना है, उसे टेप से चिपकाना है, सो वो सारी प्रोटेक्शन मेरे लिए रिक्वायर्ड है कि मैं उसको अच्छे से कवर अप कर दूं। सो एक मेरा इस तरीके का क्या होना चाहिए, मेरा फ्लैश कार्ड होना चाहिए, ठीक है। आगे चलिए ध्यान से देखते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट आता है हमारा फ्लिप चार्ट। फ्लिप चार्ट क्या होता है भाई, अच्छे से इसको ध्यान से देखो एक बार, ठीक है। अगर हम बात करते हैं फ्लिप चार्ट की, it is a collection of chart on one single topic organised in sequence and fastened on the top like calendar. It can be use step by step for teaching. आपका जो फ्लिप चार्ट होता है स्टूडेंट, ये क्या होता है? फ्लिप चार्ट की अगर हम बात करते हैं सो इसमें काफी सारे छोटे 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 चार्ट्स होते हैं। ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, कि आपका जो क्या होता है स्टूडेंट, जो फ्लिप चार्ट होता है, फ्लिप चार्ट की अगर हम बात करते हैं स्टूडेंट्स, तो फ्लिप चार्ट में छोटे छोटे चार्ट का कलेक्शन होता है। छोटे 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 चार्ट होते हैं, उनका कलेक्शन होता है और उसको एक सिंगल पॉइंट पे क्या कर दिया जाता है, अरेंज कर दिया जाता है। एक पॉइंट पे स्टूडेंट हम उसे क्या कर देते हैं, अरेंज कर देते हैं, ठीक है ना। और अरेंज भी एक सीक्वेंस में करते हैं।
और स्टूडेंट वो एक लगता कैसा है, जैसे कि एक कैलेंडर होता है, इस तरीके का वो देखने में लगता है जैसे एक कैलेंडर होता है स्टूडेंट। एंड उसके बाद हमें उसमें ये ध्यान रखना पड़ता है कि आपका 20 बाई 20 का चार्ट लेते हैं। इसके लिए भी हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है स्टूडेंट के पहले हमें यहाँ पर भी टॉपिक सेलेक्ट करना पड़ता है, यानी कि फ्लिप चार्ट भी तब तक नहीं बनता जब तक आप एक टॉपिक सेलेक्ट नहीं कर लेते हो। सो फ्लिप चार्ट को बनाने के लिए भी आपको एक थीम, एक टॉपिक आपको रिक्वायर्ड होता है जिस पे आप अपना फ्लिप चार्ट या फिर अपना जो ये मान लीजिए फ्लैश कार्ड है वो बना सके। सो थीम या टॉपिक आप लोगों को यहाँ भी रिक्वायर्ड होगा। सो देखो स्टूडेंट यहाँ पे ध्यान से, आप लोगों के सामने एक पिक्चर मैंने डाला हुआ है। ये पिक्चर किस चीज का है? ये पिक्चर है स्टूडेंट आप लोगों के लिए फ्लिप चार्ट का। और इस फ्लिप चार्ट में आपको क्या दिख रहा है कि यहाँ पे हमने ये ऑल पिन से पिन अप किया है, ठीक है। ये ब्लूम टेक्सोनॉमी का आपका फ्लिप चार्ट है स्टूडेंट, इसको ध्यान से देखिएगा। ब्लूम टेक्सोनॉमी का फ्लिप चार्ट है, यहाँ पे लिखा है इंट्रोडक्शन, यहाँ लिखा है remembering, understanding, applying, analysing, evaluating and then creating. अगर आप लोग देख पा रहे होंगे इसको तो सब लोगों को यहाँ पर दिख रहा होगा कि छोटे-छोटे फ्लिप्स है, ऊपर अरेंज है सारे के सारे फ्लिप एंड थोड़ा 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 सबके बारे में दिख रहा है। सो ये आपका फ्लैश कार्ड नहीं है, ये फ्लिप चार्ट है स्टूडेंट। ये ध्यान से आप देख सकते हो, आपको डिफरेंस समझ में आ रहा होगा। उधर वो फ्लैश कार्ड था जो हमने पहले देखा था, इसमें आपको अंतर नजर आ रहा होगा, ये फ्लिप चार्ट होता है। तो फ्लिप चार्ट में बहुत छोटे छोटे कटआउट्स हमें दिख पाते हैं, ये ऊपर अरेंज एक ही जगह पे होते हैं स्टूडेंट एंड थोड़े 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 हमें ये दिखते रहते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा कि ये फ्लिप चार्ट होता है जिसको हम बनाते हैं, ठीक है ना। सो, इसके लिए भी हमें क्या करना होता है स्टूडेंट, हम जब थीम सेलेक्ट कर लेते हैं तो फिर कंटेंट सेलेक्ट करते हैं, फिर पिक्चर सेलेक्ट करते हैं एंड फिर उसे क्या करते हैं स्टूडेंट, एक सीरीज में ऑर्गेनाइज करते हैं, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा, हम क्या करेंगे, उसको एक सीरीज में ऑर्गेनाइज करेंगे एंड उसका ब्लूप्रिंट तैयार करते हैं स्टूडेंट। इसका मतलब ये है कि उसका एक रफ स्केच तैयार करते हैं, देन एक फाइनल स्टेटमेंट उसका तैयार करके हम लेकर आते हैं। सो, चाहे बात हो रही है फ्लिप कार्ड की, मतलब चाहे आपकी जो बात चल रही है वो फ्लिप चार्ट की चल रही है या फिर बात चल रही है स्टूडेंट आप लोगों के जो फ्लैश कार्ड होता है उसकी, दोनों के लिए बहुत ज़रूरी है कि एक थीम आपके माइंड में सॉर्टेड होनी चाहिए और आपको ये पता होना चाहिए कि आखिर उसे किस जगह पे अप्लाई करना है, ठीक है ना। ये आप लोगों को बहुत ही अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। आपको क्या करना होता है स्टूडेंट, आपको प्री टेस्ट करना होता है, यानी कि जब भी आप कोई ऐसा मटेरियल तैयार कर रहे होते हैं सो आप उसे प्री टेस्ट भी करके देखते हो कि आखिर ये यूजफुल रहेगा या नहीं रहेगा। अगर मैं इसे ज़्यादातर क्या करूं, अगर मैं इसे कम्युनिटी में जाके यूज करना शुरू कर दूं सो क्या ये इफेक्टिव रिजल्ट देगा या नहीं देगा। तो आपको उसे क्या करना चाहिए स्टूडेंट, उसको आपको प्री टेस्ट भी करना चाहिए, ठीक है। ऑडियो विजुअल एड आपका एक तरीके का बन जाता है and finalise the chart. Last में आप क्या करेंगे स्टूडेंट, लास्ट में आप उसको फाइनलाइज करते हैं and then fasten on the top of flip off by one by one. आप सबसे ऊपर की तरफ स्टूडेंट क्या करेंगे, आप लोगों को ऊपर की तरफ उसे अरेंज करना शुरू कर देंगे। तो मान लीजिए स्टूडेंट ये एक फ्लिप चार्ट है, यहाँ पे आपको मटेरियल दिख रहा है लिखा हुआ, तो ये सारा का सारा यहाँ पे एक जगह क्या होता है, पेस्ट आउट होता है, एक जगह आपका ये ज्वाइंट होता है। इस तरीके से आपका क्या बनता है, फ्लिप चार्ट बनता है। ओके, अभी एक क्वेश्चन ले लेते हैं। Okay ma'am, DSSSB domestic science का प्रैक्टिस सेट परचेस किया है। प्रैक्टिस सेट परचेज नहीं किया है अंशिका, आपने प्रैक्टिस बैच परचेस किया है जहां पे आपको क्वेश्चंस भी मिल रहे हैं एंड आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी कराए जा रहे हैं। सो, अंशिका, आपको वो जब आप क्लास अटेंड करोगे तो आपको वहां पे मिल जाएगा। एंड दूसरी बात क्या है भाई सदफ, प्रैक्टिस बैच में सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस होते हैं या कॉन्सेप्ट क्लियर भी किए जाते हैं? I want to purchase DSSSB domestic science batch. Okay, so Sadaf, मैं आपको बता देती हूँ कि प्रैक्टिस सेट जो आपका ये पूरा प्रैक्टिस बैच है, यहाँ में मैं क्वेश्चन के सेट प्रोवाइड करती हूँ एंड उनका कोई डाउट होता है तो बच्चों का सॉल्व करती हूँ। एंड जो आपके DSSSB डोमेस्टिक साइंस से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो मैं बच्चों को साइड बाय साइड करा रही हूँ, जिससे कि उनके जो टॉपिक्स हैं वो भी क्लियर हो जाए, क्योंकि क्वेश्चन तो वो करेंगे खुद से सॉल्व, बट जो उनको डाउट आते हैं उनको मैं लेती हूँ एंड डेफिनेटली उन्हें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कराती हूँ, जिससे कि वो उनको ज़्यादा हेल्प करेंगे। सो, ये इस बैच का कॉन्सेप्ट रहता है, आपको बता देती हूँ, आपको ये बैच परचेस करना है इसलिए आपको मैंने इन्फॉर्मेशन दी है। ओके, नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट आता है हमारे सामने एक और टीचिंग एड जिसको हम कहते हैं पोस्टर। अब पोस्टर कैसे होता है, ध्यान से देखिए स्टूडेंट। पोस्टर क्या होता है? Poster is a message in illustrated form. The message is precise, suggestive and expressive. Poster is a medium in which the message is given through pictorial and few words. आप लोगों को कल जब मैं पढ़ा रही थी स्टूडेंट, तो मैंने आप लोगों को एक बात बताई थी कि चार्ट एंड पोस्टर में ऑलरेडी मैंने एक वीडियो में आपको डिफरेंस समझा रखा है। जो आप लोगों का क्या होता है स्टूडेंट, आप लोगों का जो चार्ट होता है, चार्ट में रिटन मटेरियल ज्यादा होता है एंड पिक्चर आपके कम होते हैं। सो, यानी कि आपके रिटन वर्ड को सपोर्ट करने के लिए हम छोटे मोटे पिक्चर का इस्तेमाल करते हैं चार्ट में। पर जब हम बात करते हैं पोस्टर की, सो पोस्टर में स्टूडेंट लिटिल आपका बहुत थोड़ा सा या कहीं पे बिल्कुल एक लाइन या दो लाइन ऐसा कुछ लिखा हुआ चीज होता है एंड बाकी संपूर्ण जो आपको एक ट्रांसफॉर्मेशन मिलती है, संपूर्ण जो आपको एक कम्युनिकेशन मिलता है, वो आपको पिक्चर की हेल्प से मिलता है। तो दोनों में डिफरेंस याद रखिएगा स्टूडेंट कि आपको जो चार्ट होता है, चार्ट में रिटन मटेरियल ज्यादा है, पिक्चर कम है, एंड पोस्टर में स्टूडेंट आप लोगों के जो पिक्चर है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, रिटन वर्ड आप लोगों के उतने इंपॉर्टेंट नहीं होते। तो पिक्चर का ज्यादा रोल आपके पोस्टर में आपको देखने के लिए मिलता है, ठीक है ना। सो क्या लिखा है स्टूडेंट के जो आपका पोस्टर होता है वो एक ऐसी फॉर्म है जहां पे आपको सारी चीज जो बयां होगी वो एक पिक्चर की हेल्प से बयां होगी। एक पिक्चर आपको क्या होगा स्टूडेंट, खुद में सब कुछ एक्सप्लेन करेगा, ठीक है। पिक्चर होना भी ऐसा चाहिए स्टूडेंट जो एक सेल्फ एक्सप्लेटरी फॉर्म में होना चाहिए कि पिक्चर खुद में अपने बारे में पूरी की पूरी जानकारी दे सके और उस पिक्चर से आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। इस बात के बारे में आप ध्यान रखिएगा। जब हम पोस्टर के बारे में बात करते हैं स्टूडेंट तो ये हमारा एक क्या होता है, विजुअल एड होता है। ये ध्यान रखिए, पोस्टर क्या होता है स्टूडेंट, एक विजुअल एड होता है। एंड नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात, हमेशा ये ध्यान रखिएगा कि पोस्टर का आई कैची होना बहुत जरूरी है। अगर आपका पोस्टर सुंदर नहीं है, वो लोगों का आकर्षण नहीं ग्रेस्प कर सकता है, वो किसी को अट्रैक्ट नहीं कर सकता है, सो पोस्टर का कोई बेनिफिट नहीं बनता है। ये ध्यान रखिएगा। पोस्टर क्या है, एक तरीके की ड्राइंग है ना, कला है ना, पिक्चर बनाई जा रही है ना। सो स्टूडेंट वो आई कैची जब तक नहीं होगा, लोगों का ध्यान उस पर नहीं पड़ेगा, कलर वाइब्रेंट से नहीं होंगे, अलग से दूर से दिखेगा नहीं स्टूडेंट, तो कोई उसे क्यों ही पढ़ना चाहेगा या क्यों देखना चाहेगा। सो एक पोस्टर की मेन इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट क्या होती है कि वो आई कैची होना चाहिए, यानी कि तभी वो उसको क्या होगा स्टूडेंट, सामने वाला पर्सन उसमें क्या लेता है, इंटरेस्ट लेता है। सो देखिए जैसे कि आपका ये एक पिक्चर मैंने यहाँ पर दिखा रखा है आपको, ठीक है, उतना आपको रिटर्न में विजिबल नहीं हो रहा होगा, बट आपको पिक्चर अच्छे से दिख रहा होगा कि एक बच्चा बना हुआ है यहाँ पे। सो, हमने बच्चे के बॉडी पार्ट्स के बारे में स्टूडेंट यहाँ पे बता रखा है कि भाई ये आपका लेग है, ये आपका स्टमक है। सो, आप यहाँ पे बहुत थोड़े से शब्दों का इस्तेमाल करते हो, ये ध्यान रखिएगा। जब हम बात करते हैं ना पोस्टर की, सो पोस्टर में स्टूडेंट बहुत थोड़े से शब्दों का इस्तेमाल होता है एंड पिक्चर की प्रधानता ज्यादा होती है। यहाँ फिर भी थोड़ा ज्यादा आपको लग रही होगी, बट एक्चुअल में पोस्टर में सब कुछ पिक्चर की वजह से आपको सब कुछ समझ में आता है, पिक्चर ही सब कुछ अपने आप में एक्सप्लेन करने वाली होती है। आपके रिटन वर्ड का सहारा बहुत ही कम लिया जाता है अगर मैं बात करूं पोस्टर की तो, क्योंकि चार्ट में स्टूडेंट आप लोगों को रिटन वर्ड जो है वो ज्यादा हेल्प करते हैं। यहाँ पे आपको जो पिक्चर है वो पूरा कमांड पिक्चर संभालती है। ओके, इसका एक बार पर्पस ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट। पर्पस की अगर हम बात करते हैं तो ये जर्नल मोटिवेशन प्रोवाइड करने के लिए बहुत जरूरी होता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा स्टूडेंट। ये किस चीज के लिए जरूरी होता है, एक सेकंड रुकिए बच्चों। तो ये किस चीज के लिए जरूरी होता है, एक तो ये जर्नल मोटिवेशन के लिए जरूरी होता है स्टूडेंट, साथ ही साथ ये अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए भी बहुत जरूरी होता है। जो पोस्टर होता है, हम अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए जगह जगह क्या लगा देते हैं स्टूडेंट, थीम के अकॉर्डिंग बनाकर पोस्टर लगा देते हैं।
And communication more general idea to the community. आपको जब एक साथ बहुत सारे लोगों को कोई कम्युनिकेशन करना है, उनके साथ कोई थीम आपको शेयर करनी है, तभी भी आप क्या करते हो स्टूडेंट, समुदाय में जगह जगह पोस्टर लगवा देते हो और आपको पोस्टर देख के पता चल जाता है कि ओके वहां पर ये एग्जीबिशन लगी है, ओके वहां पर ये सेल लगी है, ओके आज वहां पर ये कोई कथा होने वाली है, वहां पर ये भागवत होने वाली है। सो आपको स्टूडेंट क्या पता चल जाता है, पोस्टर देख के आपको आइडिया हो जाता है कि ओके आज वहां पे ये चीज होने वाली है। सो पोस्टर जो होती है स्टूडेंट वो हमें इंफॉर्मेशन भी देता है, पोस्टर से हमें मोटिवेशन भी मिलती है। जगह जगह आप देखते हैं कि मोटिवेशनल पोस्टर लगे रहते हैं। सो पोस्टर का आपका पर्पस यही है कि वो आपके लिए इंफॉर्मेशन का, अवेयरनेस का, मोटिवेशन का, इन सब का क्या बनता है, माध्यम बनता है, ठीक है ना। और यहाँ पे स्टूडेंट जो मैसेज आपका ट्रांसफर होता है वो पूरी तरीके से, ये ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, वो पिक्चर की हेल्प से ट्रांसफर होता है, ठीक है ना। ये आप लोगों को याद रखना है कि आपका जो पोस्टर से मैसेज ट्रांसफर होगा वो पूरी तरीके से आपकी पिक्चर ट्रांसफर करेगी। चार्ट में स्टूडेंट जो आपका मैसेज ट्रांसफर होगा वो वर्ड्स ट्रांसफर करते हैं। सो चार्ट में वर्ड्स को सपोर्ट करने के लिए छोटी सी पिक्चर है एंड पोस्टर में पिक्चर ही आपकी सबसे इंपॉर्टेंट है। देन थोड़ा बहुत लिखना है तो लिख सकते हो, अदरवाइज जरूरत नहीं होती है, ठीक है ना। चलिएगा, कल वाली क्लास इसलिए नहीं मिली थी स्टूडेंट क्योंकि कल मेरी क्लास हो नहीं पाई थी, आ, कुछ हमारा था इंपॉर्टेंट यहाँ पर टास्क जिसकी वजह से क्लास नहीं हो पाई थी, दैट्स वाई आपको क्लास नहीं मिली थी, ठीक है। अब आपको ये क्लास रेगुलर मिल जाया करेगी, आप एक बार चेक कर लिया कीजिएगा। आपको अपकमिंग क्लासेस में जाके आप जब देखोगे स्टूडेंट तो आपको मेरी क्लास जरूर यहाँ पर शो हो जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ से देखते हैं एक अच्छे पोस्टर के क्या फीचर्स होते हैं स्टूडेंट, ठीक है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जानना। सो, पहला फीचर क्या है कि आपका जो मैसेज उससे ट्रांसफर हो रहा है ना वो कंसाइज एंड क्लियर होना चाहिए। पोस्टर कभी भी इतना मतलब ब्लेंडेड या क्लटर टाइप का नहीं होना चाहिए कि मुझे खुद को समझ में ना आए कि वो पिक्चर से क्या बताना चाह रहा है। ये ध्यान रखिएगा कि पोस्टर में कभी भी हमें बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाने चाहिए कि ठीक है ये भी एक पिक्चर में, ये भी एक पिक्चर में, नहीं, ऐसा नहीं करना है। पोस्टर जब बनाते हैं बिल्कुल क्लियर कट सिंपल पोस्टर होना चाहिए जो खुद में एक मैसेज को अच्छे से ट्रांसफर कर दे। ऐसा ना हो कि आप उसमें मल्टीपल एलिमेंट एक साथ ट्रांसफर करने लगो और कुछ भी समझ में ना आए, ऐसा नहीं होना चाहिए। सिंप्लिसिटी इजीली अंडरस्टैंडेबल, आपका पोस्टर कैसा होना चाहिए, जो सरल हो, जिसमें सिंप्लिसिटी हो, आसानी से समझ में आ जाए, जो मैसेज वो ट्रांसफर करना चाह रहा है वो हमें इजीली पता चल जाए, ठीक है ना। एक सिंगल आइडिया पे बेस होना चाहिए, मल्टीपल आइडियाज को आपको उसमें अप्लाई नहीं करना है, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा, मल्टीपल आइडियाज को उसमें अप्लाई नहीं करना है, सिंगल आइडिया को अप्लाई करना है।
देन आप लोगों का जो लेआउट होता है उसको पहले एक बार बना के देख लेना चाहिए, देन अप्लाई करना चाहिए, यानी कि पहले एक प्री प्लानिंग बहुत जरूरी है, ठीक है। देन कलर की अगर मैं बात करती हूँ स्टूडेंट, सो आपको अपने पोस्टर में जो कलर यूज करने हैं, जो कलर कॉम्बिनेशन यूज करना है, वो ऐसा कलर कॉम्बिनेशन होना चाहिए जो आपके पोस्टर को अट्रैक्टिव बनाए और आपके लिए आई कैची टाइप का होना चाहिए। ध्यान रखिएगा स्टूडेंट कि आप लोगों को कैसा पोस्टर बनाना है जो कि कलर कॉम्बिनेशन जिसमें बहुत अच्छे यूज किए गए हों एंड आई कैची होना चाहिए स्टूडेंट। आई कैची का मतलब क्या है कि एकदम देखते ही क्या होना चाहिए, ध्यान आकर्षित होना चाहिए। ऐसा आप लोगों को क्या बनाना है, पोस्टर बनाना है। आगे ध्यान से देखिएगा, नेक्स्ट आता है हमारे सामने स्टूडेंट पैम्पलेट। चलिए पैम्पलेट के बारे में जानते हैं। पैम्पलेट क्या होती है? Pamphlet are short printed media on a specific subject for a specific target group. For example, school children, antenatal mother, etc. Student, जो आपकी पैम्पलेट होती है ना, वो एक शॉर्ट मीडियम होता है किसी भी इंफॉर्मेशन को पहुंचाने का, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, ये क्या होता है, ये एक शॉर्ट मीडियम होता है किसी भी इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करने का, जो कि किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे बनाया जाता है। अगर मैं पैम्पलेट की बात करती हूँ स्टूडेंट, तो ये एक ऐसा मीडियम होता है, एक शॉर्ट तरीका होता है किसी भी एक टॉपिक को डिटेल में समझाने का, पर वो भी शॉर्ट वर्ड्स में, कम से कम शब्दों में। सो, किसी भी एक टॉपिक को सेलेक्ट करके स्टूडेंट, किसी भी एक टारगेट ऑडियंस को सेलेक्ट करके हम क्या करते हैं, उसके लिए पैम्पलेट तैयार करते हैं। जैसे मान लीजिए मैं किसी स्कूल में जा रही हूँ, वो स्कूल किसका है, एडोलसेंस लड़कियों का है, और मुझे पता है कि एडोलसेंस लड़कियों में अनीमिया ज्यादा देखने के लिए मिलता है। सो अनीमिया पे स्टूडेंट मैं उनके लिए क्या बना दूं, एक पैम्पलेट बना दूं जिसमें अनीमिया से संबंधित मैं सारी जानकारी दे दूं एक पेज पे। सो वो मेरी क्या कहलाएगी, पैम्पलेट कहलाएगी। तो यहाँ पे मैंने अपनी ऑडियंस भी सेलेक्ट कर ली, यानी कि एडोलसेंस लड़कियां, एक टॉपिक सेलेक्ट कर लिया यानी कि स्टूडेंट अनीमिया, और मैंने उनके लिए क्या कर दिया, जानकारी का माध्यम बना दिया एक पैम्पलेट की फॉर्म में कि जिससे उन्हें एक नॉलेज में ट्रांसफर कर सकूं अनीमिया के रिगार्डिंग, ठीक है ना। सो ये ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, आपका क्या होता है, जो पैम्पलेट की अगर हम बात करते हैं, सो पैम्पलेट क्या है, एक शॉर्ट प्रिंटेड मीडिया होता है। ये ध्यान रखिएगा कि अगर हम पैम्पलेट की बात करते हैं स्टूडेंट, तो ये एक छपा हुआ मीडिया होता है, ठीक है, एक प्रिंटेड मीडिया होता है जो कि स्टूडेंट एक किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट पे तैयार किया जाता है, एक स्पेसिफिक टारगेट ग्रुप के लिए तैयार किया जाता है। और इसमें स्टूडेंट हम ज्यादातर, जैसे मान लीजिए स्कूल चिल्ड्रन है, एंटीनेटल मदर है, इनके लिए इसको हम ज्यादा तैयार करते हैं, ठीक है ना। इनके लिए हम क्या करते हैं स्टूडेंट, इसको ज्यादा तैयार करते हैं। It is made up of a single sheet. ये भी ध्यान रखो स्टूडेंट कि आपकी जो पैम्पलेट होती है, हमेशा ये ध्यान रखिएगा कि आपकी जो पैम्पलेट होती है स्टूडेंट वो सिंगल शीट से बनाई जाती है, यानी कि वो एक कागज से बनाई जाती है। जितने लोग क्लास में हैं इंपॉर्टेंट बातों को सुनते रहिएगा कि स्टूडेंट आपकी जो पैम्पलेट होती है वो सिंगल शीट के थ्रू बनती है और एक पेपर पे स्टूडेंट एक, दो या तीन से ज्यादा फोल्ड आपके डाले जाते हैं, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा कि आपका एक पेपर यूज होता है स्टूडेंट, पर हम उसमें क्या करते हैं, एक से ज्यादा फोल्ड डालते हैं, यानी कि उसे घुमा के इस तरीके से रोटेट करके हम उसको क्या करते हैं स्टूडेंट, यूज करते हैं। जब हम उसे फोल्ड नहीं करते तब स्टूडेंट वो लीफलेट बन जाती है, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा कि जब हम उसे क्या नहीं करते हैं स्टूडेंट, फोल्ड नहीं करते हैं, तब वो क्या बन जाती है, लीफलेट बन जाती है, जब आप उसे केवल इस तरीके से एक सिंगल फॉर्म में यूज करते हैं, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, जब आप उसको क्या नहीं करते हैं स्टूडेंट, जब आप उसको फोल्ड नहीं करते हैं तब वो लीफलेट बन जाती है, यानी कि ये वाला वर्ड आपका पढ़ लीजिए अच्छे से, क्या बन जाएगी, लीफलेट बन जाएगी। और जब आप उसे फोल्ड करेंगे स्टूडेंट तो वो आपकी पैम्पलेट बन जाती है, ठीक है। साथ ही साथ आप लोगों के जो ब्रोशर्स होते हैं स्टूडेंट, जो आपके बुकलेट्स होती हैं, ये आप लोगों के 8 से 50 पेज तक वेरी करते हैं, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा, जो आपके क्या होते हैं स्टूडेंट, ब्रोशर्स होते हैं, बुकलेट होती है, इनमें पेजेस की संख्या ज्यादा होती है, इनमें पेजेस की संख्या लगभग आपकी 8 से लेकर 50 तक हो सकती है, पर पैम्पलेट में पेज आपका एक ही होता है। चलिए आगे ध्यान से देखिए स्टूडेंट, आपको एक पिक्चर दिख रहा होगा अच्छे से, सबको विजिबल हो रहा है, यस और नो? अगर आप ये पिक्चर देख रहे हो तो सबको अच्छे से विजिबल हो रहा है स्टूडेंट, यस और नो? मुझे एक बार कमेंट सेक्शन में लिखकर बता दो भाई कि आप लोगों को ये पिक्चर विजिबल हो रहा है या नहीं हो रहा है। ध्यान से देखिए स्टूडेंट, ये एक पेपर है, ठीक है ना। अगर हम बात करते हैं तो ये सिर्फ एक पेपर है और इस एक पेपर पे स्टूडेंट हमने दो फोल्ड डाले हैं, एक और दो और तीन। ये तीन पार्ट आप लोगों को दिख पा रहे हैं, बीच में एक लाइन आप लोगों को दिख पा रही होगी स्टूडेंट। यहाँ पर देखिए एक ये लाइन है एंड यहाँ पर एक ये लाइन है, इसको फोल्ड करके स्टूडेंट बनाया गया है। सो ये क्या है आप लोगों का, ये एक पैम्पलेट होती है। जब हम पैम्पलेट बनाते हैं तो ये ध्यान आप लोगों को रखना है कि ये एक ही पेज पर बनती है, पर इसमें क्या डाले जाते हैं स्टूडेंट, अगर हम बात करते हैं सो ये क्या होती है स्टूडेंट, ये एक पेज पर बनती है और जब हम इसे बनाते हैं सो इसमें क्या डाले जाते हैं, एक ही पेज पर फोल्ड डाले जाते हैं। <coughs> ये ध्यान रखिएगा, एक पेज पे इसको बनाते हैं स्टूडेंट एंड फोल्ड इस पे डालते हैं। फोल्ड डालने से ही ये पैम्पलेट बनती है। अगर हम इसमें मल्टीपल पेपर को यूज करेंगे सो आपकी ये ना तो पैम्पलेट कहलाएगी, और अगर हम इसमें फोल्ड नहीं डालेंगे तो ये लीफलेट बन जाएगी। सो अगर हम पैम्पलेट की बात करते हैं सो पैम्पलेट में फोल्ड होना कंपलसरी है। चलिए आगे इसका पर्पस देख लेते हैं। इसको बनाने का पर्पस ये है कि ये हेल्थ एजुकेशन में इस्तेमाल की जाती है। हम जब हेल्थ कैंपेन कोई ऑर्गेनाइज करते हैं ना, किसी भी चीज़ की अवेयरनेस को लेके अगर हमने कोई कैंपेन ऑर्गेनाइज किया है या कोई मेला है या कोई फेस्टिवल है, तो वहां पे स्टूडेंट हम किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे पैम्पलेट को बना के लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, जिससे कि उन्हें नॉलेज मिल सके, अवेयरनेस मिल सके। सो आपके जो मेला होता है, कोई फेस्टिवल होता है, कोई हेल्थ कैंपेन होता है, है ना, वहां पे भी हम क्या करते हैं, बनाते हैं पैम्पलेट को और लोगों में फ्री ऑफ कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूट करते हैं।
साथ ही साथ आप इसे टीचिंग पर्पज से भी इस्तेमाल करते हो, जब आपको डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप के लोगों को क्या करना होता है स्टूडेंट, टीच करना होता है, ठीक है ना। एक अच्छी पैम्पलेट के लिए कुछ फीचर्स होने जरूरी हैं, जैसे कि उसका अट्रैक्टिव होना बहुत ज्यादा जरूरी है स्टूडेंट। जो मैसेज उसमें लिखा होता है काफी सिंपल सेंटेंस में होना चाहिए और उन वर्ड्स में होना चाहिए जो कि वहां के लोगों को आसानी से समझ में आ जाएं जिनके लिए आप बना रहे हो। यानी कि जिस ऑडियंस के लिए आप लोग स्टूडेंट क्या बना रहे हैं, अपनी पैम्पलेट को बना रहे हैं, उस ऑडियंस को समझ में जो आसानी से आ जाए ऐसी भाषा का आप उपयोग करेंगे। इसका मतलब आपको लोकल लैंग्वेज का इस्तेमाल ज्यादा करना है, सरल भाषा का इस्तेमाल ज्यादा करना है। आपको मैसेज उन्हीं लोगों को टारगेट करके वहां पे डालने पड़ेंगे जिनके लिए आपने वो पैम्पलेट बनाई है। तो अगर आप ऐसा करोगे तो पैम्पलेट डेफिनेटली आपकी उन लोगों को पसंद आएगी। उसमें एक अरेंज्ड ऑर्डर होना चाहिए, वो एक सीक्वेंस में होनी चाहिए। छोटे-छोटे पिक्चर, छोटी-छोटी ड्राइंग भी आप लोगों को बनानी है जिससे कि एक विजुअल इफेक्ट क्रिएट हो सके। ये ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं है कि पैम्पलेट का मतलब सिर्फ ये होता है कि आपने भर भर के लिख दिया, ऐसा नहीं करना है। पिक्चर भी साथ साथ में सपोर्टिंग एलिमेंट के तौर पे आपको एड ऑन करनी है जिससे कि लोगों को और अच्छे से समझ में आ सके। चलिए आइए नेक्स्ट एड देखते हैं आप लोगों का स्टूडेंट। एक नेक्स्ट एड आता है हमारा जिसको हम कहते हैं ब्लैक बोर्ड। ये स्टूडेंट बड़ा ही एंशिएंट एड है। अगर हम बात करें तो काफी प्राचीन टाइम से जो हमारा चला आ रहा है ऑडियो विजुअल एड, सो इसमें आपका ये विजुअल एड होता है। अगर मैं बात करती हूँ सो ब्लैक बोर्ड क्या है, एक विजुअल एड है जो हमें दिखता है, ठीक है ना। अगर हम विजुअल एड की बात करते हैं तो वो हमें दिखाई देता है, सुनाई नहीं देता है। सो आपका जो ब्लैक बोर्ड है स्टूडेंट वो एक विजुअल एड है एंड बहुत कॉमन एड है स्टूडेंट जिसको काफी पहले से यूज किया जा रहा है, काफी इफेक्टिव होता है। पर स्टूडेंट ये आप लोगों का फिक्स पैटर्न में भी मिलता है एंड पोर्टेबल पैटर्न में भी मिलता है। ये ध्यान रखिएगा, जब फिक्स पैटर्न में होता है सो जो बड़े-बड़े स्कूल में जो क्लासरूम होते हैं ना, जहाँ दीवार में फिक्स हुआ हुआ होता है, तो ये फिक्स वाले पैटर्न में भी मिलता है। और ये आप लोगों को स्टूडेंट पोर्टेबल पैटर्न में भी मिलता है। जो लोग बीएड करे हुए हैं उन्हें पता होगा कि बीएड में जब वो टीचिंग करने जाते थे सो उनको एक ब्लैक कलर का रोलर टाइप का मिलता था ना, जो ब्लैक बोर्ड टाइप का होता था, वो आप लोग लेकर जाते थे स्टूडेंट। तो आप लोगों को ये पोर्टेबल फॉर्म में भी मिल जाता है एंड आप लोगों को फिक्स्ड फॉर्म में भी मिल जाता है, ठीक है ना। और इसको ज्यादातर स्टूडेंट जो स्लेट वाला मटेरियल होता है, प्लास्टिक होती है, ग्लास होती है, सीमेंट होती है या फिर लकड़ी होती है, इसके द्वारा स्टूडेंट इसको बनाया जाता है। ज्यादातर हम इसमें ब्लैक कलर का पेंट करते हैं, पर आजकल इसमें ग्रीन कलर का पेंट भी किया जाने लगा है। ये ध्यान रखिएगा, आप लोगों को ये फिक्स फॉर्म में भी मिल जाता है स्टूडेंट, जो कि एक जगह सेट हो जाता है, दीवार में ही हम इसको लगवा देते हैं, या फिर स्टूडेंट हम इसे पोर्टेबल फॉर्म में खरीद लेते हैं। ये ध्यान रखिएगा, आपको पता है कि जो आपका रोलर टाइप का होता है, इस तरीके से रोल करके आप उसको रख लेते हो, ऊपर प्लास्टिक का पाइप होता है, नीचे प्लास्टिक का आपका पाइप होता है, रोलर बोर्ड आप लोगों को मिल जाता है, सो आप उसको भी यूज करते हैं।
ठीक है, आपका जो ब्लैक बोर्ड है वो स्लेट की फॉर्म में आपको मिल जाता है, प्लास्टिक की, ग्लास की, सीमेंट की, वुड की एंड ब्लैक कलर का पेंट होता है। कुछ ब्लैक बोर्ड पे स्टूडेंट ग्रीन पेंट भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। Roller boards are also available. यही आपके पोर्टेबल फॉर्म होती है ब्लैक बोर्ड की, जिसको हम रोलर बोर्ड के नाम से भी जानते हैं। आगे ध्यान से देखिए स्टूडेंट, आप लोगों को ये पिक्चर मैंने शो किया है। अगर आप लोग इसको अच्छे से देखेंगे स्टूडेंट तो आपको ये अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखिएगा ये क्या है आप लोगों का, ये इस तरीके का देखिए पैटर्न है पूरा, ये ब्लैक बोर्ड है, ठीक है ना। सो आप लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। आपको जो भी लिखना है, मान लीजिए आपको कोई फूल पत्ती बनानी है तो आप इस तरीके से बना सकते हैं, ठीक है ना। आपको क्या करना है, मान लीजिए रब करना है सो आप इसको रब कर सकते हैं। सो इस तरीके का आपको ये देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है ना। सो ये ब्लैक बोर्ड की वो वाली फॉर्म है स्टूडेंट जो कि काफी पहले से चली आ रही है, आप लोगों को ये फिक्स फॉर्म में आपकी क्लास में देखने के लिए मिली भी होगी। चलिए आगे नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट्स के एडवांटेज क्या होते हैं। एडवांटेज की बात करते हैं तो ये काफी सिंपल तरीका है, कोई भी इसे यूज कर सकता है, इजी होता है काफी, ठीक है। क्लासरूम के लिए काफी अप्रोप्रिएट रहता है, ठीक है ना। अगर हम देखें तो काफी इकोनॉमिकल भी होता है, ज्यादा महंगा नहीं होता, रीयूजेबल भी होता है, आप बार बार इसको यूज कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि एक बार कर लिया दोबारा नहीं कर सकते। सो रीयूज भी होता है। ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत आपको इसके लिए नहीं पड़ती, थोड़ी बहुत प्रैक्टिस कर लेते हो तो आसानी से आपको समझ में आ जाता है कैसे करना है, ठीक है ना। आप अपनी ऑडियंस को इसके थ्रू काफी क्या कर सकते हो, एनकरेज कर सकते हो, आप उनको ध्यान से देख सकते हो, आप उनको देखते देखते पढ़ा सकते हो, ठीक है। अगर कोई मिस्टेक हो रही है सो आप उसे क्विकली इरेज भी कर सकते हो। तो ये भी एक इसका फायदा होता है कि जब हम ब्लैक बोर्ड पे पढ़ा रहे होते हैं, कोई हमसे मिस्टेक हो जाती है सो हम उसे आसानी से रब कर देते हैं, तो ये भी हमारे लिए क्या रहती है, फायदेमंद बात रहती है। पर डिसएडवांटेज क्या है स्टूडेंट कि जो मटेरियल हम इसके ऊपर लिख रहे होते हैं वो प्रिजर्व नहीं हो पाता। अगर मैं ये सोचूं कि मैंने ब्लैक बोर्ड पे आज कुछ लिखकर पढ़ाया है और मैं उसे चार दिन बाद भी पढ़ा दूं, सो ये पॉसिबल नहीं है, मुझे चार दिन बाद उसे दोबारा लिखना पड़ता है। तो ये ब्लैक बोर्ड का एक डिसएडवांटेज होता है, ठीक है ना। Can not be use for a large audience, आप बहुत सारे लोगों के लिए एक साथ ब्लैक बोर्ड को यूज नहीं कर सकते क्योंकि विजिबल ही नहीं होगा। अगर ज्यादा लंबी चौड़ी दूर तक कोई रूम में ऑडियंस बैठी है तो उन तक विजिबल ही नहीं हो पाएगा। सो ये एक डिसएडवांटेज होता है। साथ ही साथ एक ब्लैक बोर्ड पे काम करने वाले पर्सन को एक इमेजिनेशन लगातार करनी पड़ती है, उसे सोचना पड़ता है लगातार, प्रैक्टिस और प्रिपरेशन की जरूरत होती है। क्यों? अब हम जब ब्लैक बोर्ड पे कुछ लिख रहे हैं, हमारे पास कोई चीज नहीं है, हमारे माइंड में जो इमेजिनेशन चलती रहती है वो हमें क्या करनी पड़ती है, वो ही हम ब्लैक बोर्ड पे लिखते रहते हैं। तो हमें सब कुछ पहले से अपने माइंड में क्या करना होता है स्टूडेंट, सेट करके रखना होता है और उसके बाद हम उसको वहां पे उतार देते हैं, ठीक है ना। एंड इसकी जो डस्ट होती है वो भी हमारे लिए क्या होती है स्टूडेंट, हार्मफुल होती है। ये ध्यान रखिएगा, जो ब्लैक बोर्ड की डस्ट होती है वो हमारे लिए काफी ज्यादा हार्मफुल होती है। चलिए आगे नेक्स्ट ध्यान से देखते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट आता है आप लोगों का बुलेटिन बोर्ड। अब बुलेटिन बोर्ड क्या होता है भाई?
एक बार इसको ध्यान से देखो। अगर हम बात करते हैं बुलेटिन बोर्ड की, सो स्टूडेंट ये एक तरीके का हार्ड बोर्ड होता है या फिर आप प्लाई बोर्ड भी कह सकते हो। सो बुलेटिन बोर्ड को एक हार्ड बोर्ड से या फिर प्लाई बोर्ड से बनाया जाता है स्टूडेंट, जिसको फ्लेनल से कवर किया जाता है। एक कपड़ा होता है मोटा सा, उससे इसको कवर किया जाता है स्टूडेंट। इसके ऊपर ज्यादातर स्कूल्स में, कॉलेजेस में बच्चों के जो विजुअल आपकी जो न्यूज होती हैं उनको हम विजिबल करते हैं। ये ध्यान रखिएगा, जो आपका ये फ्लैनल बोर्ड, बुलेटिन बोर्ड कुछ भी आप कह सकते हो, ये या तो हार्ड बोर्ड का बना हुआ होता है या फिर प्लाईवुड का बना हुआ होता है। और इस पे ज्यादातर क्या किया जाता है स्टूडेंट, जो आपके कुछ छोटे-छोटे न्यूज होते हैं, कुछ कटआउट होते हैं, कुछ डेली की इंफॉर्मेशन होती है, आप स्टूडेंट उसको अच्छे से विजिबल करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हो। तो लर्नर को मोटिवेट करने के लिए और उसको कुछ इंफॉर्मेशन देने के लिए आप इसका इस्तेमाल करते हैं। दिखने में कैसा लगता है? दिखने में ऐसा लगता है। एक बार ध्यान से देख लीजिएगा, आपको दिख रहा है ये एक आपका फ्रेम टाइप का है, है ना। हमने यहाँ पर छोटे-छोटे से पिन से क्या लगा दिए हैं, कटआउट लगा दिए हैं। सो, इस तरीके का आपका क्या होता है स्टूडेंट, ये बुलेटिन बोर्ड होता है। I hope आपको सबको विजिबल हो रहा होगा। इस तरीके का बोर्ड होता है स्टूडेंट ये। एंड इसमें क्या किया जाता है स्टूडेंट, आपकी जरूरी इंफॉर्मेशन जो होती है वो यहाँ पर पेस्ट आउट कर दी जाती है। अगर आप बच्चों के स्कूल में जाएंगे तो आपको एंटर करते ही सामने की तरफ आपको बड़े-बड़े बुलेटिन बोर्ड लगे हुए दिख जाते हैं आजकल, जहां पे बच्चों से भी कहा जाता है कि भाई तुम डेली की न्यूज लेकर आओ, उसको वहां पे पेस्ट आउट कर दो, जिससे कि सारे बच्चों तक वो न्यूज जो है वो स्प्रेड आउट हो जाए। सो आप लोगों ने देखा होगा, आपको ये अच्छे से देखने के लिए मिल जाता है। क्यों यूज करते हैं स्टूडेंट? क्योंकि मैसेज कन्वे करना होता है तो हमारे ये काम आ जाता है। कोई अनाउंसमेंट करना है, कम समय में ज्यादा लोगों तक पहुंचाना है तो हमारे ये काम आ जाता है, ठीक है ना। जो भी हमारी स्पेशल एक्टिविटीज होती है, अगर हमें उनके बारे में कुछ भी शेयर करना है तो ये हमारे काम आ जाता है। किसी पर्टिकुलर टॉपिक को अगर हम इंट्रोड्यूस कराना चाहते हैं स्टूडेंट, या किसी चीज के बारे में कोई हाईलाइट बताना चाहते हैं, किसी चीज की समरी बताना चाहते हैं, तभी भी स्टूडेंट ये हमारे काम में आ जाता है। सो बुलेटिन बोर्ड बेसिकली क्या है, एक तरीके का कोलाज है। आप ये मान सकते हो एक तरीके का ऐसा मैनुअली कोलाज है स्टूडेंट, जिसको आप किसी भी थीम से रिलेटेड रेगुलर चेंज भी कर सकते हो, आप उसे फिक्स भी रख सकते हो, यानी कि कई दिन तक आप सेम थीम भी चला सकते हो और हर दिन के लिए आप थीम को बदल भी सकते हो। सो देखो क्या लिखा है डिसएडवांटेज में। डिसएडवांटेज में लिखा है कि display need to be change timely. आप एक ही थीम को कुछ दिन तो चला सकते हैं स्टूडेंट, बट अगर आप ये सोचो कि भाई मैं एक महीने तक एक बोर्ड डेकोरेट करके दोबारा उसे चेंज ही ना करूं, सो ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। आपको उसे टाइम टू टाइम क्या करना पड़ता है स्टूडेंट, चेंज करना पड़ता है, बदलना पड़ता है, ठीक है ना। और जो लोग पढ़े लिखे नहीं होते स्टूडेंट, उनके लिए ये बिल्कुल भी यूजफुल नहीं होता है, ठीक है। जो लोग पढ़े लिखे हैं वो ही इससे बेनिफिट ले सकते हैं, जो पढ़े लिखे नहीं हैं उसको इनके बारे में कुछ भी समझ में नहीं आ पाता है। सो ये एक ऐसा आपका क्या है, एड है, जो कि सिर्फ उन लोगों को टारगेट करके बनाया जा सकता है जो लोग पढ़े लिखे हैं। जो पढ़े लिखे नहीं है उनके लिए इसकी कोई भी फायदा स्टूडेंट नहीं रहता है। आगे नेक्स्ट देखिएगा स्टूडेंट, एक और पॉइंट आता है आपके लिए जिसको हम कहते हैं ट्रांसपेरेंसीज। अब व्हाट इज ट्रांसपेरेंसीज, आखिर होती क्या है? तो स्टूडेंट मैं आप लोगों को बता दूं कि आपके दो तरह के प्रोजेक्टर अवेलेबल होते हैं। एक होता है ओवरहेड प्रोजेक्टर, एक होता है स्लाइड प्रोजेक्टर। जो स्लाइड प्रोजेक्टर होता है स्टूडेंट वो इस तरीके का एक डब्बा टाइप का होता है जिसमें एक आगे लाइट लगी होती है, है ना। आप लोगों का उस लाइट से आपके सामने रोशनी पड़ती रहती है, आप जो पावर पॉइंट पे स्लाइड बनाते हो वो विजिबल होती रहती है, ठीक है ना। एंड एक होता है आप लोगों का ओवरहेड प्रोजेक्टर जो कि आपका लगभग इस तरीके का होता है, एक लाइट ऊपर से पड़ती है, यहाँ पे हम अपनी ट्रांसपेरेंसी रखते हैं, वो आगे ऊपर की तरफ शो हो जाती है। सो, आपकी जो ट्रांसपेरेंसी होती है स्टूडेंट ये ओवरहेड प्रोजेक्टर पे इस्तेमाल होती है। एक तरीके की प्लास्टिक शीट होती है, इस तरीके की आपकी जो ए फोर शीट आती है इस साइज में मिलने वाली स्टूडेंट ये एक प्लास्टिक शीट होती है जिसपे आप जो आपका एक होता है परमानेंट मार्कर, एक होता है टेम्पररी मार्कर। सो आपका जो टेम्पररी मार्कर होता है स्टूडेंट उससे आप लिखते हो, ड्राइंग बनाते हो इस ट्रांसपेरेंसी के ऊपर, उसको आप यहाँ पे जो स्पेस होता है लाइट लगी हुई होती है इसके ऊपर रखते हो और वो आपको दीवार पे विजिबल हो जाता है। इस ट्रांसपेरेंसी का फायदा ये होता है कि ये प्लास्टिक की शीट होती है, वॉशेबल होती हैं, आप इन्हें धुल के दोबारा से इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आप सेम ट्रांसपेरेंसी को बना के रख सकते हो कि अगर आपको फ्यूचर में सेम टॉपिक पढ़ाना है तो ये आपके काम तभी भी आ सकती हैं। सो आपको इन पे डायरेक्टली लिखने के लिए क्या होता है स्टूडेंट, आप इन्हें यूज कर सकते हैं। एक तरीके की क्या होती है, ये प्लास्टिक शीट होती है। सो ट्रांसपेरेंसी पे काम मैंने भी किया है, जो मेरी एक प्रेजेंटेशन मैंने दी थी वो ट्रांसपेरेंसी पे ही दी थी। प्लास्टिक की शीट आती है ट्रांसपेरेंट, आप उन पे मार्कर से लिखकर डिजाइन बनाकर उसे रखते हैं। आपको ओवरहेड प्रोजेक्टर की लाइट पर उसको रखना होता है, दीवार पे आपको अच्छे से विजिबल हो जाता है। सो ये आपकी क्या कहलाती है स्टूडेंट, ट्रांसपेरेंसी कहलाती है। ठीक है, चलिए आगे ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट। नेक्स्ट आता है हमारे सामने स्लाइड। अब स्लाइड के बारे में तो हर कोई जानता है भाई। Thank you so much Upasana, I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। सो स्लाइड जो होती है स्टूडेंट, आप लोगों को पता है कि जो आपकी स्लाइड का हम इस्तेमाल करते हैं वो कहाँ पे करते हैं। स्लाइड का इस्तेमाल होगा स्लाइड प्रोजेक्टर पे। जिस तरीके से हमने जो इस्तेमाल किया है ट्रांसपेरेंसी का, वो किया है हम लोगों ने स्टूडेंट अपने ओवरहेड प्रोजेक्टर पे। सो स्लाइड का हम इस्तेमाल करेंगे स्टूडेंट अपने स्लाइड प्रोजेक्टर पे, और इसको किसके द्वारा बनाया जाता है, लैपटॉप या कंप्यूटर के द्वारा बनाया जाता है। और स्लाइड जो जनरली हम बनाते हैं स्टूडेंट वो माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट पे बनाते हैं। ये ध्यान रखिएगा, जो जनरली हम स्लाइड बनाते हैं कहाँ पे बनाते हैं, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट पे बनाते हैं, जो कि एमएस ऑफिस का एक सॉफ्टवेयर है आप लोगों का।
एंड इसमें भी ध्यान रखिएगा स्टूडेंट के जो आपकी स्लाइड होती है उसमें आपके लिए एक बेनिफिट ये होता है कि आप इसमें ऑडियो एंड विजुअल दोनों इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं, जबकि ट्रांसपेरेंसी में ऐसा नहीं होता है। ट्रांसपेरेंसी में आप ऑडियो एंड विजुअल दोनों इफेक्ट क्रिएट नहीं कर सकते एक साथ, सिर्फ आप लोगों को विजुअल इफेक्ट देना होता है। पर आपकी स्लाइड वाले ऑप्शन में आप क्या कर सकते हो स्टूडेंट, ऑडियो एंड विजुअल दोनों इफेक्ट क्रिएट कर सकते हो। और स्लाइड का एक फायदा ये होता है भाई कि स्लाइड को अगर हम एक बार यूज कर रहे हैं स्टूडेंट तो हम इसको प्रिजर्व कर सकते हैं, इसको दोबारा भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आज आप लोगों को इस स्लाइड से मैं पढ़ा रही हूँ और मैं चाहती हूँ कि इस स्लाइड को मैं आप लोगों को एक महीने बाद फिर से पढ़ाऊँ तो मैं इसको फिर भी इस्तेमाल कर सकती हूँ। सो मेरे लिए एक फ़ायदा ये रहता है कि जो स्लाइड होती है स्टूडेंट उसको आप लंबे समय के लिए क्या कर सकते हैं, आप उसको स्टोर करके रख सकते हैं, आपके लिए फ़ायदा हो सकता है। सो आई होप स्टूडेंट आप लोगों को जो आज की ये क्लास रही होगी आपके लिए यूजफुल रही होगी। आपको जो भी मैंने ये सारे के सारे audio visual aids पढ़ाए हैं आप लोगों को अच्छे लगे होंगे। अच्छे लगे हैं तो लाइक शेयर कर दीजिएगा वीडियो को एंड रेगुलर मेरे साथ जुड़ना ना भूले दो बजे teachers adda247 ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, जिससे कि आप लोगों को रेगुलर में बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक्स जो है उनके बारे में आप लोगों को बता सकूं। साथ ही साथ जिन भी बच्चों को मेरे बैचेस में एडमिशन लेना है, चाहे वो आपका hssc tgt का बैच हो, चाहे वो DSSSB प्रैक्टिस सेट वाला बैच हो, चाहे वो स्टूडेंट यूपी TGT पीजीटी बैच हो, वो लोग क्या कर सकते हैं, वो लोग मेरे कोड को यूज कर सकते हैं। मेरा कोड है वाई पाँच सौ इकहत्तर। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोग जाकर मेरे अड्डा स्टोर पे आप लोग मेरे बैचेस में एडमिशन ले सकते हैं। अप्लाई ऑफर में आप लोगों को ये ऑप्शन मिलेगा, सो आप लोग वहां पे मेरे कोड को अप्लाई कर सकते हैं वाई पाँच सौ इकहत्तर। सो आई होप आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी एंड डेफिनेटली ये नॉलेज आप लोगों के काम आएगी। एंड मंडे से हम लोग फिर कुछ नए टॉपिक्स पढ़ेंगे जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेंगे आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। एंड then हम क्वेश्चंस भी करना शुरू करेंगे जिससे कि आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी बहुत अच्छे से हो सके। So bye students, take care, फिर से मिलते हैं। So bye bye.